दोस्तों आज हम आपको पाच ऐसे पूरानिक जानवार के बारे में बताने जा रहे हैं जिनके बारे में शायती अपने का भी सुना होगा लेकिन प्राचिन काल में ये जानवार हमारे दुनिया में रास करते थे तो चलिए जान लेते हैं इनके बारे में वीडियो शुरू करने से पहले कहना चाता हूँ अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फिर जल्दी है सब्सक्राइब कर लीजिए तो चलिए शुरू करते हैं मैं हूँ आपका दोस्त राजू और आप देखरे एडवेंचर ट्यू केलपी इस जन्बर का आधा शरीर घोरे जैसा और आधा शरीर मसली जैसा होता है इसके बार में आप रोमानी या ग्रीक सब्सक्राइब के पोरानी किताबों में देख सकते हो कई लोगों का कहना है कि KLP लोगों को अपने और आकरशित करते हैं और बाद में उसे खालेते हैं गोही कुछ लोगों का कहना है कि KLP आच्छे होते हैं जो लोगों को नुक्सन नहीं पहुचाते Manticore दोस्तो इस जानबर के बारे में प्राचिन किताबों में सुना गया है इसके शरीर शेर जैसा, सिर इंसन जैसा और पुछ बिच्चु जैसा होता है कहा जाता है कि कई मैंटी कोर की पंग भी लगे होते थे और ये किसी भी शिकर को पीछे नहीं छोड़ता कई लोगों का कहना है कि ये सिर्फ एक अफवा है वोही कुछ लोगों का कहना है कि ये हमारे दुनिया में मौजुद थे जो आस बिलुप्त हो गए फोनिक्स बर्ट दोस्तो जापानिस और चैनीस कथों में फोनिक्स को जादूई जानबर जैसा दिखाए गया है कहा जाते ही कि इसके आसू से किसी भी मरे हुए इंसन को जिंदा किया जा सकते है और ये उसी को दिखाई देती है जिसका दिल साब होते है फोनिक्स को काईबर हेरी पोर्टर मुवी में भी दिखाय गया है कैथी लू इसके बारे में कहा जाते है कि ये समुद्र के सबसे खतानक जानबर है जो समुद्र से गुजरने वाले लोगों को अपने शिकर बनाते है इस जानबर का शरीर इंसान जैसा और सीर अक्टोबस जैसा होता है अलाकि 1990 के बाद किसी ने इस जानबर को देखने का दावा नहीं किया है दोस्तो किसी को भी नहीं पता इसे सबसे पहले कहा देखा गया लेकिन इसके जिक्र सबसे पहली इंग्लेंड में सुना गया ये जानबर इंसानों के लिए खतरनाग नहीं होती लेकिन इसे लोगों को पड़िशनी करने में बरा मज़ा आते है इसके शरीर इंसनों के हाथ जैसा होता है पर ये अपने शरीर को इंसनों जितना बरा कर सकती है दोस्तों आपको क्या लगता है क्या सच में ये जैनवर हमारे धर्ती पर मौजूद है या नहीं यह हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताए आर्शा करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी तो फिर लाइक कीजिए और अगर आप हमारे चैनल एडवेंचर ट्यूब पर नए है और आप दी ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो पर रूची रखते है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए आज की इस वीडियो में इतना ही फिर मिलूँगा दोस्तों एक नए वीडियो के साथ में तब तक के लिए नमस्कार